Jai Shri Ram दोस्तों, आज Minty Moms आपको दर्शन कराने वाली है राम जी के। राम जी का ये मंदिर Ranchi Hatia railway station colony area में स्थित है और गारंटी है कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग, अधिकतर लोग ऐसे होंगे जिन्होंने इस मंदिर के बारे में ना ही जाना होगा ना ही सुना होगा। यूट्यूब में भी अब तक इस मंदिर की कोई भी चर्चा नहीं की गई है। तो चलिए देखते हैं इस मंदिर के बारे में। 22 फरवरी ये बहुत ही खास दिन हो गया है हमारे बीच, मीन्स बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, युवा सभी बहुत ही उत्सुक है आज के पर्व को लेके। अयोध्या में सारी जो प्राण प्रतिष्ठा है बहुत ही अच्छे से हो गई है और हम लोग यहाँ पे हटिया में जो ram mandir स्थित है यहाँ पहुँच गए। यहाँ भी बहुत ही भव्य तरीके से आयोजन किया गया था। ताज़े फूलों से लेके रंगोली का यूज़ करके लाइट, पताका, झंडे और दिए के साथ बहुत ही खूबसूरती से डेकोरेट किया गया था इस मंदिर को। तो चलिए आप सारे सजावट और मंदिर को देखिए और मैं यहाँ की कुछ जानकारी आपको देती हूँ। दक्षिण भारत के लोगों ने हटिया रेलवे कॉलोनी में बनाया था ये मंदिर। सत्तर के दशक में साउथ इंडियन लोगों ने, खासकर आंध्र प्रदेश के लोगों ने एक छोटे से ram mandir की स्थापना की थी। धीरे धीरे लोगों की आस्था बढ़ती गई और ram mandir का आकार और सुंदरता भी बढ़ती गई और अब ये इस भव्य रूप में है। आपको लगेगा जैसे हम साउथ के ही किसी ram mandir में पहुंच गए हैं। इसकी खूबसूरती, इसकी नक्काशी और बनावट सारे देखने लायक है। दूर से देखने में मेन मंदिर जो पीछे के साइड में वो गोल्डन दिख रहा है आपको, वो बिल्कुल ऐसा दिखेगा जैसे वो सोने का है या फिर सोने के पत्थर का बना हुआ है, बट वो पूरी तरह से कलर किया हुआ है। नक्काशी ऐसे की गई है मंदिर में जैसे कि साउथ के मंदिर में भगवान का रूप लेके पूरे दीवार में नक्काशी की जाती है, बस उसी की तरह यहाँ के मंदिर में पूरी नक्काशी की गई है। यहाँ पे भंडारे का आयोजन किया जा रहा है, मीन्स भंडारे की तैयारी की जा रही है। भंडारे में ये खिचड़ी बांटने वाले हैं, लाइट्स की भी यहाँ पे तैयारी की जा रही है। तो चलिए अब मंदिर में प्रवेश करते हैं। रामनवमी में चार दिन यहाँ विशेष पूजा का आयोजन होता है, जिसमें राम जी का विवाह भी होता है और राम जी का जन्म भी होता है। साउथ इंडियन स्टाइल से ही प्रसाद का भी वितरण होता है। 22 फरवरी को इस ram mandir को बहुत ही खूबसूरत ढंग से सजाया गया है, जैसे कि आप पूरा देख रहे हैं चारों तरफ बहुत ही खूबसूरती से ताज़े फूलों के साथ यहाँ पे डेकोरेट किया गया है। कई तरह के प्रोग्राम भी यहाँ होने वाले हैं, जैसे नाच गाना, भजन कीर्तन, भंडारा और बहुत सारे तरह के छोटे मोटे प्रोग्राम भी होने वाले हैं। पचास हज़ार दिए जलाने का यहाँ पे तैयारी किया जा रहा है, जो कि सात बजे साढ़े छः बजे के लमसम यहाँ पे सारा दिया जल जाएगा। यहाँ के जो पंडित है ये भी साउथ इंडियन है, मीन दक्षिण भारत के पंडित जी भी हैं। चलिए आप अंदर मूर्ति का दर्शन कर लेते हैं। जय सिया राम। आगे जो आप देख रहे हैं छोटा सा मंदिर वो धातु का बना हुआ है और पीछे मार्बल का मूर्ति बना हुआ है। बीच में है हमारे राम जी, पूजनीय राम जी, सीता जी और लक्ष्मण जी बगल बगल में है। तो ऊपर भी आप देखिए कितना खूबसूरत नक्काशी किया गया है। आपने शायद Ranchi में इस तरीके का मंदिर अभी नहीं देखा होगा, अगर नहीं देखे तो जल्दी से आ जाइए और दर्शन कर लीजिए श्री राम जी के।
जैसे कि मैंने आपको बताया, रामनवमी में एक विशेष प्रोग्राम का आयोजन होता है। चार दिन यहाँ पे बहुत ही रौनक रहती है। तो अगर आप इस बार नहीं यहाँ पे दर्शन कर पाए तो कोई बात नहीं, कभी भी एनी टाइम आप, आप आके यहाँ पे दर्शन कर सकते हैं राम जी की। और स्पेशली आप यहाँ का प्रोग्राम का लुत्फ़ उठाना चाहते हैं और यहाँ पे रामनवमी में दर्शन करना चाहते हैं तो आप ज़रूर यहाँ पे आइएगा, क्योंकि आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। बिल्कुल आपको लगेगा सच में आप राम जी की नगरी में आ गए हैं। और यहाँ पे चार दिन जो विशेष प्रोग्राम होता है उस समय बहुत लोग अपनी मन्नत मिस मनान भी मानते हैं कि अगर हमारी मन्नत पूरी हो गई तो वो यहाँ पे भोग का वितरण करेंगे। तो इस तरीके से भी आप कोई मनान करके भी यहाँ पे आ सकते हैं और भोग के वितरण में सहयोग दे सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आरती भी होने लगी है, तो सभी ने अपनी दिए भी यहाँ पे जला के रख लिए। आरती भी हो रही है, जो भी प्रसाद लेके आए हैं वे वहाँ पे दे दिया गया है, पंडित जी उसे चढ़ा रहे हैं और हमें आशीर्वाद के रूप में प्रसाद भी मिला था। तो अब आरती हो गया, प्रसाद मिल गया, तो चलिए और आपको यहाँ की जानकारी देते हैं कुछ। जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ के पंडित भी साउथ इंडियन है, तो अधिकतर सहयोग जो है दक्षिण भारत से बहुत मिलता है इस मंदिर को, इसीलिए धीरे धीरे इसका रूप काफ़ी भव्य हो गया है। और बाकी लोग जैसे कि हम जैसे बाकी लोग भी यहाँ पे आ रहे हैं तो अपना योगदान दे रहे हैं और यहाँ पे अपनी मन्नत पूरी होने पे यहाँ पे आस्था के साथ आ रहे हैं। तो ये बाहर देखिए रंगोली देख लेते हैं। रंगोली कितनी खूबसूरती से सीढ़ी से लेके पूरा आगे तक बनाया गया है। ये फ्रंट एरिया ही एंट्री का है, बट क्योंकि यहाँ पे रंगोली बना हुआ है तो अभी यहाँ से प्रवेश किया नहीं जा रहा है। साइड से जो गेट हम लोगों ने जहाँ से एंट्री की वहीं से एंट्री करना है और यहाँ पे बंद कर दिया गया, आना जाना नहीं करना है क्योंकि रंगोली यहाँ पे बिगड़ जाएगी। ये मंदिर इतनी खूबसूरत है उसका अंदाज़ा आप इसी से लगा सकते हैं, क्योंकि रेडियंट डांस एकेडमी जो है वहाँ की जो श्रेया मैम है उन्होंने अपने स्टूडेंट के साथ यहाँ पे डांस का एक कोरियोग्राफ किया है वीडियो, और विवेक सर ने भी यहाँ पे डांस प्रस्तुत किया है जिसमें पवन और राकेश ने उनका सहयोग दिया है। तो इनके चैनल में आप विजिट करके इनका प्रस्तुति देख सकते हैं।
अयोध्या में श्री राम की मूर्ति के प्राण प्रतिष्ठा के शुभ अवसर पर साहित्य प्रभारी डॉक्टर रजनी शर्मा जी ने अपने ग्रुप के साथ ram mandir में बहुत ही खूबसूरत काव्यार्चन का कार्यक्रम प्रस्तुत किया। एक से बढ़कर एक भजनों की प्रस्तुति दी गई। श्रोतागण घंटों तक भजनों पर झूमते रहे। यहाँ के सेक्रेटरी कृष्णा राव जी ने ये सारी जानकारी हमें दी, तो बहुत बहुत धन्यवाद उनका। तो मिलती हूँ एक नए अपलोड के साथ। आशा करती हूँ हमारा ये अपलोड आपको पसंद आया होगा। मिलती हूँ फिर से। जय सिया राम।